Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन की वीडियो शेयर कर रही हूँ। आज की वीडियो में ना मैं आपके साथ जस्ट Remove Tangles की वीडियो शेयर कर रही हूँ। काफ़ी टाइम से ना मैंने टेंगल्स रिमूव की वीडियो शेयर नहीं की है, क्योंकि ना जशन के टेंगल्स रिमूव करने में हमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, कम से कम आधा घंटा लग जाता है। बालों में से इतनी ज़्यादा बालों में अटके होती हैं कि उन्हें निकालने में हमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो इसीलिए मैं हमेशा इस पार्ट को स्किप ही कर देती हूँ। तो आज मैं जस्ट आपके साथ यही वीडियो शेयर कर रही हूँ कि उसके बालों में से हमें टेंगल्स रिमूव करने में कितना टाइम लगता है। हेयर फॉल की प्रॉब्लम उसे बिल्कुल भी नहीं है, बट जब भी हम उसे Hair wash करवाते हैं या फिर कंडीशनर भी यूज़ करते हैं, सीरम का भी थोड़ा बहुत यूज़ करते हैं, बट फिर भी उसके बालों में टेंगल्स बहुत ज़्यादा होते हैं, जिन्हें निकालने में हमें इतना ज़्यादा टाइम लग जाता है, कम से कम आधा घंटा लग जाता है, क्योंकि मैं बिल्कुल आराम से उसके बालों में से टेंगल्स निकालती हूँ ताकि उसे बिल्कुल भी पेन ना हो। बालों की आप लेंथ देख सकते हैं कि उसके बालों की लेंथ बहुत ज़्यादा लंबी है, बहुत बा उसके बालों की लेंथ इंक्रीज़ हुई है, इतने हैवी उसके बाल हो गए हैं। मस्टर्ड ऑयल ही स्पेशली हम उसके बालों में यूज़ करते हैं या फिर कोकोनट ऑयल यूज़ करते हैं। इसके अलावा मतलब गर्मियों में मैं दही भी उसके बालों में लगा देती हूँ या फिर कोई भी डी आई वाई चीज़ उसके बालों में यूज़ मैं कर लेती हूँ, जिससे कि उसके बाल इतने सुंदर हैं, इतने हैवी हैं, हेल्दी बाल हैं उसके। हेयर फॉल की प्रॉब्लम उसे बिल्कुल भी नहीं है। बस जब हम उसे Hair wash करवाते हैं, उसके बाद टेंगल्स रिमूव करते हैं, तब थोड़े बहुत बाल निकलते हैं। तो हेयर स्टाइल की वीडियो भी जल्दी मैं आपके साथ शेयर करूंगी, Hair wash, ऑयलिंग सभी चीज़ों की वीडियो शेयर करूंगी। आज की वीडियो में जस्ट मैंने टेंगल्स ही रिमूव किए हैं और उसके बाद मैंने उसका जूड़ा किया है। बालों में हमने ऑयलिंग की हुई है, मस्टर्ड ऑयल मैंने उसके बालों में लगाया है। और जशन के बालों में तो एक तरह से हैवी हेयर ऑयलिंग ही हमें करनी पड़ती है, क्योंकि उसके बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग तेल बहुत ज़्यादा लग जाता है उसके बालों में। आप देख सकते हैं कि उसके बालों में कितना तेल लगा हुआ है। अगर हमें कोई भी हेयर स्टाइल करना है या फिर ब्रेड भी बनानी है, जूड़ा भी करना है, तो ड्राई हेयर में हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं। सबसे पहले तो हमें उसके बालों में अच्छी तरह से ऑयलिंग करनी पड़ती है। मस्टर्ड ऑयल इस टाइम मैं ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ, उससे इसके बाल काफ़ी ज़्यादा अच्छे रहते हैं, सिल्की शाइनी रहते हैं। और जशन के बाल ना बहुत ज़्यादा करली हैं। आयुर शैम्पू दो साल से वो लगातार यूज़ कर रहा है, जिसके यूज़ से उसके बाल स्ट्रेट हो गए हैं, बाल मतलब ना करली कम हो गए हैं। तो देखिए अच्छी तरह से टैंगल रिमूव करने के बाद अब मैं उसकी ब्रेड बना रही हूँ, मुझे जूड़ा करना है। ऑयलिंग मैंने उसके बालों में काफ़ी ज़्यादा की हुई है।
गाइस वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को कर दें सब्सक्राइब। होप आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। आप और कौन कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। रूटीन भी मैंने आपके साथ शेयर की है, मानसून हेयर केयर रूटीन भी मैंने आपके साथ शेयर की है। मतलब ना जशन के बाल हर वेदर में उसके बाल काफ़ी ज़्यादा अच्छे रहते हैं, हेल्दी रहते हैं। आप 12 महीने मस्टर्ड ऑयल यूज़ कीजिए, आयुर शैम्पू यूज़ कीजिए, आपके बाल वैसे ही बहुत अच्छे रहेंगे। तो देखिए मैंने उसका जूड़ा कर दिया है। होप गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलूंगी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.